हेलो गाइस, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे fortuner 2021 की। तो भाई इसके प्राइस की बात करें तो इसका एक्स शोरूम प्राइस है उनतीस लाख से स्टार्ट है और जाके अड़तीस लाख पे ख़त्म होता है। तो अब मैं एक बार इसके हेडलाइट्स ऑन करके दिखा देता हूँ आपको, फिर बताऊँगा इसके बारे में। तो भाई ऊपर ये हमें इसमें प्रोजेक्टर लैंप मिल जाते हैं, डी आर एल्स लाइट मिल जाती हैं और ये हमें एक क्रोम की पट्टी से मिल जाती है और नीचे हमें फॉग लैंप मिल जाते हैं, इन्हें भी ऑन करके दिखाऊंगा मैं। फॉग लैंप के ऊपर हमें दो पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, वो हमें जैसे भी कहीं अपनी गाड़ी पार्किंग करनी होती है दीवार वगैरह के आसपास तो वो हमें आगे बता देते हैं कितना स्पेस बचा है। तो अब गाड़ी को स्टार्ट करके उसकी नॉइज़ चेक कर लेते हैं। नॉइज़ आपने सुनी ली। अब ये हमारे नीचे इंडिकेटर्स मिल जाते हैं, ये अगर हमारी लाइट ऑन होती है और इंडिकेटर बंद होता है तो ये लाइट का भी काम करते हैं। अब गाड़ी के सेंटर की बात करें तो एक बार मैं आपको सेंटर यहाँ से देख सकते हो। सेंटर में बीच में हमें टोयोटा का बड़ा सा लोगो मिल जाता है, साइड में ब्लैक कलर की ग्रिल्स मिल जाती है, नीचे सिल्वर कलर का हमें इसमें बम्पर मिल जाता है। अब यहाँ पे आप साइड में एक बार इसकी लाइट देख ही सकते हो, हमारे इंडिकेटर्स बंद हैं तो नीचे की लाइट ऑन है और फॉग लैंप भी ऑन है, फॉग लैंप भी देख सकते हो। यहाँ से अब आप एक बार बीम हेडलाइट्स देख सकते हो इसकी। अब मैं आपको एक बार इसका साइड व्यू दिखा देता हूँ गाड़ी का। तो गाड़ी का साइड व्यू कुछ ऐसा आता है। साइड में हमें इसमें ब्लैक कलर के फुटस्टेप्स मिल जाते हैं, ओ आर बी एम्स मिल जाते हैं विद टर्न इंडिकेटर और सिल्वर कलर के इसमें हमें डोर हैंडल्स मिल जाते हैं। अब इसके टायर्स की बात करें तो इसमें मशीन कट एलॉय व्हील मिलते हैं और टायर के साइज़ की बात करें तो दो सौ पैंसठ पैंसठ आर सत्रह का इसमें टायर मिलता है। फ्रंट व्हीलों में हमें डिस्क ब्रेक मिलते हैं। अब चलते हैं हम पीछे, पीछे एक बार इसकी टेल लाइट्स देख लेते हैं। तो टेल लाइट्स हमारी ऑन है, अब देख सकते हो आप। अगर इसकी ब्रेक की लाइट ऑन करेंगे हम तो कुछ इस टाइप से हमारी लाइट दिखाई देंगे और इंडिकेटर ऑन करेंगे तो इंडिकेटर देख सकते हो आप। अगर भाई हमारी पीछे की सारी लाइट्स ऑन होंगी तो पीछे का व्यू कुछ इस टाइप का दिखाई देगा, आप देख सकते हो। अब यहाँ पे नीचे हमें चार रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं और दो रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं और बीच में हमें मिल जाता है एक टोयोटा का बड़ा सा लोगो और उसके नीचे fortuner लिखी हुई सिल्वर की सी पट्टी मिल जाती है और सबसे ऊपर हमें स्पॉइलर मिल जाता है, उसमें ब्रेक लाइट माउंटेड मिल जाती है। ऊपर हमें शार्क फिन एंटीना मिल जाता है, वाइपर वॉशर डिफॉगर भी मिल जाते हैं। और अब हम चलते हैं गाड़ी के अंदर और मैं एक बार दिखा देता हूँ फिर अंदर से। तो भाई एक बार इसकी बात करें तो ये हमें ओ आर बी एम्स मिलते हैं विद टर्न इंडिकेटर के साथ। इसमें नीचे मिलती है हमें एक पैडल लाइट। गाड़ी को अनलॉक करते हैं तो ऑन हो जाती हैं। अब मैं आपको एक बार इसकी की दिखा देता हूँ। तो की में हमें लॉक, अनलॉक और बूट को ओपन करने का बटन मिल जाता है और इस टाइप की हमारी की दिखाई देती है। अब चलते हैं हम अंदर।
तो भाई यहाँ पे हमें इलेक्ट्रिकल एडजस्ट सीट मिलती है आगे पीछे और ऊपर नीचे करने के लिए अपने हाइट के अकॉर्डिंग। यहाँ आप देख सकते हो एक बार सीट को। अब मैं एक बार डोर दिखा देता हूँ। और डोर में हमें ये ऊपर हमें ओ आर बी एम्स को कंट्रोल करने के बटन मिलते हैं और जो वो है ये हमारा लेफ़्ट राइट करता है और नीचे हमें अनलॉक और लॉक का बटन मिल जाता है। ये हमारे पावर विंडोज़ को लॉक करने के और ये हमारे चार पावर विंडोज़ के। तो इस टाइप का इसका डोर हैंडल आता है, ये लॉक अनलॉक बटन और ये इसमें नीचे बॉटल वगैरह रखने के लिए पेपर वगैरह और यहाँ स्पीकर और यहाँ पे एक लाइट आती है। ये हमारी diesel manual है, तो इसमें हमें थ्री पेडल्स मिलते हैं, एक्सीलेशन, ब्रेक और क्लच। यहाँ आप देख सकते हो।
तो भाई यहाँ पे हमें एक ट्वीटर मिल जाता है और यहाँ पे हमें अपना मिल जाता है पुश बटन स्टार्ट स्टॉप के लिए। और यहाँ पे हमें बूट के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, हम इसे यहाँ से लॉक कर देंगे तो हमारा बूट ओपन नहीं होगा। और ये हमें पार्किंग सेंसर्स का बटन मिल जाता है, इसे बंद कर देंगे तो वो काम नहीं करेगा। और ये हमारे बोनेट और फ्यूल टैंक के लिए। तो भाई अब एक स्टेयरिंग देख सकते हो आप, स्टेयरिंग में हमें स्टीरियो के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, यहाँ मोबाइल के कंट्रोल और यहाँ पे एमआईडी के कंट्रोल मिल जाते हैं। तो भाई एक बार इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देख सकते हो आप, इसमें हमें छः तक आरपीएम मिलते हैं और इधर हमें स्पीड मिलती है 200 तक। और ये हमारी एमआईडी है बीच में, इसको भी मैं ऑन करके दिखाऊंगा। तो बीच में इसके एसी वेंट्स देख सकते हो, यहाँ हज़ार बटन मिल जाता है हमें। और यहाँ पे हमारी ये स्क्रीन मिल जाती है टाइम वगैरह दिखाने के लिए। और नीचे हमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी मिल जाता है। यहाँ हमें बारह वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है। और ये हमें यूएसबी और ऑक्स का पोर्ट मिल जाता है। ये हमारी वेंटिलेटर सीट है, इनकी एयर के लिए यहाँ पे बटन मिल जाते हैं। यहाँ हमें स्पेस मिल जाता है कुछ भी रखने के लिए या फ़ोन वगैरह रखने के लिए। तो ये हमारी सिक्स six manual transmission system है, तो छः गियर के साथ मिलती है। यहाँ ये हमारे मोड्स हैं इसके, इको, नॉर्मल, स्पोर्ट। इसमें एवरेज वगैरह कम हो जाती है। ये ट्रैक्शन कंट्रोल बटन है, ये आईएमटी है। और यहाँ पे हमें स्पेस मिल जाता है छोटा, कुछ भी कॉइन वगैरह रखने के लिए। ये हैंड ब्रेक मिलता है इस टाइप का। ये आर्म रेस्ट में आप स्पेस देख सकते हो, ये एडजस्टेबल नहीं है, एक जगह ही सेट है। अब मैं एक बार इसका ये दिखा देता हूँ। तो भाई ये इस कूल रहता है, हम अपनी बोतल वगैरह रख सकते हैं इसमें। और यहाँ ग्लव बॉक्स देख सकते हो, इसमें आप स्पेस देख सकते हो, अगली साइड ट्विटर देख सकते हो। और इसकी सीट लेदर में आती है।
ये जो हमारा इंफोटेनमेंट सिस्टम है, ये हमारा Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth, USB, aux इनको सपोर्ट करता है। और स्क्रीन में हमें नेविगेशन वगैरह देखने को मिलती है। तो पहले जो हमारा वो सिस्टम आता था fortuner में, वो हमारे एप्पल कारप्ले को सपोर्ट नहीं करता था। तो अभी ये भाई यहाँ पे हमें वन टच कैबिन लाइट मिलती है और यहाँ पे हमें सन ग्लास होल्डर मिलता है अपने ग्लासेस वगैरह रखने के लिए। और मैं एक बार सनवाइज़र दिखा देता हूँ। इसमें हमें वेंटी मिरर मिलता है विद लाइट के साथ। आप इसे पूरे कवर को हटा देंगे तो आपकी लाइट ऑन हो जाएगी। ये हमें इसमें डे नाइट मिरर मिल जाता है, इसमें ग्रीन सी लाइट मिल जाती है, ऑटो का बटन मिल जाता है, ये ऑटो अपने आप एडजस्टेबल हो जाता है। और ये हमारा डिलाई वाला सनवाइज़र मिल जाता है, इसमें भी हमें वेंटी मिरर मिलता है, इसे कवर को हटाते ही हमारी लाइट ऑन हो जाती है। ये हमारी एम आई डी है, हमारे एम आई डी को कंट्रोल्स करने के बटन्स हैं स्टेयरिंग में। ये हमारे पीछे का आगे करने का जो भी हमारी इन्फॉर्मेशन है एम आई डी में मिल जाती है, स्पीड वगैरह की, फ्यूल वगैरह की, सेंसर्स वगैरह की। तो यहाँ आप एक बार देख सकते हो। तो अब चलते हैं हम पीछे, और पीछे के डोर में हमें डोर हैंडल कुछ इस टाइप का मिलता है। यहाँ पे एक बार इसका स्पेस देख सकते हो, छः फीट का आदमी आराम से आ सकता है इसमें और खूब स्पेस है अभी। और यहाँ पे हमें अपना कॉइन वगैरह रखने के लिए पॉकेट मिल जाता है, यहाँ आउटलेट मिल जाता है बारह वोल्ट का। अब यहाँ पे ये हमारे हुक सा मिलता है, इसमें हम चार के जी तक अपनी पन्नी वगैरह लटका सकते हैं। इसकी सीट देख सकते हो लेदर में, यहाँ हमें केबिन लाइट मिल जाती है और यहाँ एसी के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। ये हमें फ़ैन की स्पीड को कम ज़्यादा करने के लिए ये हमारे एसी वेंट्स मिल जाते हैं। ये हमारे पॉकेट्स अपनी फ़ाइल वगैरह रखने के लिए, कुछ भी रखने के लिए। और यहाँ से आप एक बार इसका डेस्क बोर्ड देख सकते हो और यहाँ पीछे की सीट्स वगैरह देख सकते हो, पीछे का व्यू। और एक पीछे कैबिन लाइट मिल जाती है और यहाँ पीछे हमें दो एसी वेंट्स मिल जाते हैं। अब मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ पीछे पैसेंजर कैसे जाएगा इस गाड़ी में। तो भाई पीछे सीट फोल्ड करनी पड़ेगी हमें, और वो भी बताऊंगा मैं कैसे फोल्ड होगी। तो यहाँ से आप एक बार देख सकते हो, सीट में हमें हैंडल मिलता है, इसे दबाते ही हमारी सीट फोल्ड हो जाती है और पीछे जाने के लिए जगह बन जाती है। तो भाई यहाँ से देख सकते हो पीछे का व्यू कुछ इस टाइप का आएगा। पीछे स्पेस तो सही है इसमें, कम तो नहीं है, मगर सीटों को पीछे कर देंगे फुल, फिर स्पेस कम हो जाएगा।
और ये हमें इसमें आर्म रेस्ट मिल जाता है। अब चलते हैं बूट की तरफ। और ये हमें ब्लैक पियानो फिनिश में एक पट्टी सी मिल जाती है। तो भाई यहाँ जहाँ पे हमारा fortuner लिखा हुआ है, इस प्लेट के नीचे एक हमें कैमरा भी मिलता है जो हमें रिवर्स के लिए बहुत मदद करता है, पीछे दिखाता है कुछ है तो नहीं। और नीचे हमें एक बटन मिलता है, इसे प्रेस करते ही हमारा बूट ओपन हो जाता है। यहाँ से आप एक बार इसका बूट का डोर देख सकते हो आप। इसके बूट स्पेस की बात करें तो दो सौ छियानवे लीटर का इसमें बूट स्पेस आता है। और यहाँ पे हमें हैंगर टाइप आता है, हम अपना कुछ भी टाक सकते हैं। और यहाँ दूसरी टाइप भी हमें ये मिलता है। और यहाँ पे हमें टूल बॉक्स मिलता है, इसमें हमें अपने जैक वगैरह या टूल्स वगैरह मिलते हैं अपने। और इनके साइड में भाई हमें एक आउटलेट भी मिलता है, वो भी दिखा देता हूँ मैं आपको। यहाँ पे हमें बारह वाट का आउटलेट मिलता है। हमें बूट के डोर में एक बटन मिलता है जिसे हम एक बार प्रेस कर देते हैं तो हमारा बूट अपने आप क्लोज हो जाता है। इसे क्लोज होते ही भाई कोई इंडिकेटर वगैरह कुछ ऑन नहीं होता। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।